वाजपेयी जी ये कह रहे हैं कि 24 में अब सफाया हो जाएगा BJP का, उधर वो कह रहे हैं कि कर्नाटक की जीत ने रास्ता दिखा दिया है। अभी सीएम भी चुनना है, लेकिन फोकस इनका भी अब 24 पर ही है।
ऐसा है अंजना जी, अनुराग बाबू ने आज एक अच्छी बात ये मानी है कि लोकतंत्र देश में जिंदा है।
हाँ।
अभी तक तो ये दुहाई दे रहे थे कल तक तो कि लोकतंत्र गया, लोकतंत्र खतरे में है, लोकतंत्र को बचाना है, लेकिन आज इन्होंने मान ली हकीकत, लोकतंत्र बाकायदा जिंदा है। अब दूसरी बात, जहां तक कर्नाटक का है ना अंजना जी, कर्नाटक में ये परंपरा रही है, पिछले शायद 35-40 साल हो गए, ये परंपरा है कि एक बार दूसरी, एक बार दूसरी, और BJP का वोट तो इंटैक्ट है, ये तो अभी नलिन जी ने भी बताया कि इंटैक्ट है बाकायदा। तो ये हार जीत तो चलती रहती है। क्या एक विधानसभा चुनाव से लोकसभा के चुनाव के रिजल्ट की भविष्यवाणी की जा सकती है? बिल्कुल नहीं की जा सकती। पिछली बार 19 में याद करो, राजस्थान और उधर बाकी सारे स्टेट हारे थे, लेकिन उसके बाद लोकसभा में क्या हुआ? तो हमारा कहना यह है कि मोदी जी की जो लोकप्रियता है, उनके सामने सबसे बड़ी पहली हर्डल विपक्षी पार्टियों के सामने यह है कि उनके सामने कौन सा पहलवान उतारोगे, वो आपको पहले ढूंढना पड़ेगा। और अभी कल ही स्टेटमेंट ममता जी की आई है और अखिलेश जी की आई है, वो तो कांग्रेस को नसीहत दे रहे हैं कि भैया हमको सपोर्ट करो, हमारे राज्य की तरफ नजर न लगाओ। तो कैसी, कैसी होगा? ये सारी पार्टियां जो हैं, चाहे sharad pawar हैं, चाहे ममता जी हैं, चाहे वो केसीआर हैं, चाहे और उधर वो रेड्डी साहब हैं, ये सब कांग्रेस से निकली हैं और कांग्रेस का वोट बैंक ही ले गई हैं। कांग्रेस की सबसे बड़ी चिंता ये है कि कांग्रेस पार्टी कैसे रिवाइव होगी। अगर वो चुनाव नहीं लड़ेगी 543 सीटों पे, और अगर विपक्षी जो रीजनल लीडर है वो लड़ने नहीं देंगे, तो काहे की एका? एका का कहना तो बड़ा आसान है कि एका हो जाएगा, और मैं तो इससे आगे भी जाता हूं कि एका होने से भी क्या हो जाएगा।
दुबे जी
यूपी में एका हुआ था ना, वो मायावती, अखिलेश, अखिलेश, राहुल, दो भाई, सब चीजें हो के हो चुकी है,
मैं मैं जवाब दे दूं,
एक सेकंड।
उसका भी परिणाम नहीं आता। तो ठीक है, विपक्षी पार्टियां हैं, लोकतंत्र में सबको अधिकार है, सारी बातें करने का अधिकार भी है, लेकिन हमारा ये मानना बड़ा तय है कि 2014 आ रहे हैं और उनके सामने चेहरा नहीं है नंबर वन, और उनकी जब विकास पे चलेगी, अभी आप ही ने बताया कि सूत्र बता रहे हैं कि नीतियां चेंज कर रहे हैं, तो विकास का एजेंडा नंबर वन रहेगा।
हाँ, दुबे जी कहाँ हैं? है, आनंद दुबे जी हैं।
मोदी जी तो हमेशा ही कहते हैं। और दूसरा ये रहेगा, जो सबक इन्होंने कर्नाटक से लिया होगा उसको लागू करेंगे।
दुबे जी, हाँ,
आलोक जी से निवेदन है कि हमारी बातों को ये कह के रिजेक्ट न करें, ये, ये कह के ऑब्जेक्ट न करें कि हमारी छोटी पार्टी है, हमको हक ही नहीं है बोलने का।
किसी ने कहा ही नहीं, खुद ही अपने आप कह रहे हो तो, तो क्या करें।
कम से कम इस बात को और चीजों को समझे कि कहां 24 में जा रहे हैं।
आप हमेशा यही करते हैं, इसलिए मैंने आपको थोड़ा सा सलाह देने की कोशिश की है। हमारा मानना बड़ा साफ है, हमारी पार्टी का मानना बड़ा साफ है कि मोदी जी के सामने कोई चलने वाला है नहीं और कोई एका नहीं होगा।
ठीक है,
और सबके अंदर दिल में किसी नेता का आप नाम ले लो, प्रधानमंत्री की वो छिपी हुई है लालसा कि नीतीश बाबू हैं तो मैं बन जाऊं, ममता जी हैं तो मैं बन जाऊं, sharad pawar जी हैं तो मैं बन जाऊं, अखिलेश जी भी सोचने लग गए कि मैं बन जाऊं, तो कैसे चलेगा ये मामला?
ठीक है, मैं सबसे जवाब लूंगी पहले।
ये बात सही है कि अगर ये इकट्ठे होके वन टू वन कर ले, वन टू वन कर ले तो स्थिति का क्या परिणाम होगा वो अभी नहीं झांका जा सकता, लेकिन किसी हद तक पॉजिटिविटी की तरफ जाता है।
ठीक है, अब देख लीजिए, देख, ठीक, ठीक है अरविंद जी, हाँ आनंद जी, हाँ दुबे जी, सपना देख रहे हैं आप लोग, मोदी के मुकाबले कौन उतरेगा मैदान में, ये पूछ रहे हैं वो।
नमस्कार। हेलो, आवाज आ रही है?
आ रही है, बोलिए प्लीज बोलिए।
हाँ, ये कह रहा था कि देखिए जब उचित समय आएगा तो हम चेहरा भी बता देंगे।
हाँ।
आज उससे ज्यादा महत्वपूर्ण है विपक्षी एकता के जो हमारे परिवार हैं उसमें समन्वयता बैठानी। और आप देखिए कि दो दिन पहले ही आदरणीय ममता बनर्जी जी ने कहा कि कांग्रेस को हम उचित सम्मान देंगे जिसकी हकदार कांग्रेस है। akhilesh yadav जी कह रहे हैं कि ममता बनर्जी जी से सहमत हैं, नीतीश जी RJD के साथ हैं।
अधीर जी क्या बोले? दुबे जी, अधीर रंजन जी क्या बोले उसके बाद पता है आपको?
जी।
जब ममता दी ने कहा कि 200 सीटों पर तो वो आगे हैं, यानी नंबर टू पे थी, एक बार वो नंबर्स दिखा दीजिए। कांग्रेस पार्टी ने बावन सीटें जीती थी तो लगभग 209 सीटें हैं जिसमें वो नंबर टू पर रही थी। ममता दी ने उन्हीं सीटों का जिक्र किया, लेकिन कहा फिर बंगाल में कांग्रेस पीछे हट जाए, यूपी में अखिलेश चाहते हैं कांग्रेस पीछे हट जाए, जिसके लिए तैयार नहीं अधीर रंजन जी।
अंज
उन्होंने कहा ये कर्नाटक का साइड इफेक्ट है जो दीदी ऐसा बोल रही है, ऐसा हो ना।
अंजना जी आज तैयार नहीं है ना, यही तो बात हो रही है। वर्तमान में तैयार नहीं है, इसका ये अर्थ नहीं कि भविष्य में भी नहीं होंगे। जैसे जैसे समय बीतेगा हम सबको उम्मीद है कि हमारी जो विपक्षी एकता है वो और मजबूत होते जाएगी।
हम्म।
और उसका एक बहुत बड़ा जो कारण है वो कर्नाटका चुनाव का रिजल्ट है। लोगों को उम्मीद जाग गई है कि भाई मोदी जी और BJP को भी हराया जा सकता है यदि सब एक मंच पर आ जाएं। और यही लड़ाई देखिए आप अब महाराष्ट्र में देखिए, महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी एक तरफ है और एक तरफ महाविकास आघाड़ी है। महाविकास आघाड़ी की तुलना में BJP का कोई अर्थ नहीं है। हम बहुत बड़ी अंतर से चुनाव जीत रहे हैं, इसके लिए तो भारतीय जनता पार्टी महाराष्ट्र में चुनाव नहीं कर रही है और BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष को दो दिन का हॉल्ट करना पड़ रहा है। ये गजब बात है कि वो यहां आकर बूथ के स्तर के कार्यकर्ताओं से मिलेंगे। मतलब आप देखिए कि कितने डरे हुए, कितने भयभीत हैं। जिन्हें प्रदेश के अध्यक्षों से मीटिंग करनी चाहिए वो बूथ पर कूद पड़े हैं। तो मैं ये कहता हूं कि हमारी स्थिति इस समय बहुत मजबूत है, आने वाले समय में और भी मजबूत बन
अच्छा, उद्धव जी किसके साथ मीटिंग करते हैं?
है?
उद्धव जी बूथ वालों से नहीं मिलते हैं?
नहीं मिलते हैं, लेकिन वही तो कह रहा हूं कि मिलते हैं क्योंकि हमारे पास, हमारे पास इतने नेता हैं कि हर, हर बूथ का नेता ही राष्ट्रीय अध्यक्ष जैसा हमारे यहाँ काम करता है।
अच्छा, वो मिले तो ठीक है। उद्धव जी मिलते हैं कि नहीं मिलते हैं बूथ वालों से? वो प्रदेश अध्यक्ष से सिर्फ मिलते हैं या बूथ वालों से मिलते हैं उद्धव जी?
बूथ, हमारे यहाँ बूथ को गट प्रमुख कहा जाता है। हमारे महाराष्ट्र में गट प्रमुख जो होता है वो इतना मजबूत होता है कि उद्धव जी उसको नाम से जानते हैं, शाखा प्रमुख को नाम से जानते हैं।
मिलते हैं उनसे? हाँ, मिलते हैं ना उनसे?
कभी कभी ये जरूरत नहीं पड़ती, वो रोज हमारे संपर्क में होते हैं।
हाँ,
लेकिन हैरानी तब होती है जब BJP जैसी राष्ट्रीय पार्टी आकर दो दिवसीय कार्यक्रम यहाँ लगाती है।
अरे दुबे जी बोल क्या रहे हैं? दुबे जी बोल क्या रहे हैं? मतलब उद्धव जी मिले तो ठीक है, सबको नाम से जाने तो ठीक है, और नड्डा जी ना जाने, मतलब ये क्या दलील है?